यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ यानि राश्ट्रियस वहम सेवक संग के कारकरम में नसर आएंगे और ये खबर जैसे ही सामने आई है सियासी गलियारों में हल चल बती है खास तोर पर कॉंग्रेस में खल बलीख है भारत के पूर्व राश्ट्रपती प्रणा मुखरजी नागपूर में आरसेस के मुख्या ले जाएंगे उन्हें साथ जून को नागपूर में स्वहम सेवकों के विदाई संबोधन के लिए आरसेस ने आमंत्रत किया है प्रणा मुखरजी संगशिक्षा वर्द की तृतिय वर्शिप ओटिसी यारी की ओफिसर ट्रेइनिंग कैम्प में शामित हो रहे स्वहम सेवकों को सब्बोधन करेंगे आरसेस के साथ पूर्व राष्टुपती के कार्याली ने भी इस यात्रा की पुष्टी कर दी है बताया जाता है कि प्रणा मुखरजी इस कारिक्रम में दो दिन शामिल होगे इसके बाद वो आठ जून को नागपूर से वापिस लोटेंगे लेकिन इस आमंत्रन के बाद केंद्रि मंत्री नितिन कड़करी ने भी कहा है कि अगर प्रणा मुखर जी आरसेस के कारेक्रम में जाते हैं तो बुरा क्या है आरसेस देशुखक्तों का संगचन है इसमें कोई बुराई की बाद नहीं है उन्होंने कहा कि आरसेस कोई आतंकी संगचन नहीं है ना ही कोई पाकिस्तानी संगचन है इसलिए किसी को आपत दीन नहीं होनी चाहिए यह करने वाले लोग दूसरे को कमुनल कहते वो खुद कमुनल है और बहुत छोटे दिल के हैं मैं जब बीजेपी का अध्यक्ष बना तो कमुनिस पार्टी के मुख्यले में हमारे नागपूर के एबी बर्धन रहते थे और मैं उनको आइकॉन मानता था उनके आशिरवाद द लगातार हो रही बयानबाजी पर राष्टे संसेवक संग का भी बयान आया है आरेसे की और से कहा गया है कि जो लोग संग को जानते हैं उनके लिए ये कोई चौकाने वाली बात नहीं है हमने अपने कारिक्रमों में पहले भी देश के बड़े लोगों को बुलाया है और इ गौतर अभे कि पूर्वर राष्ट्रपती प्रणा मुखर्जी साजुन को राष्टे संसेवक संग के नापपुर मुख्याल ले जाएंगे वो संग शिक्षा वर्ग की प्रित्य वर्ष में शामिर हो रहे संसेवकों को संबोधित करेंगे अब इस निमंत्रन पर और न्यो पूर में संग को के विदाई संबोधन के लिए आरसेस ने अमंत्रित क्यार प्रणा मुखर्जी संग शिक्षा वर्के तरित्य वर्ष यानिकी ओटिसी ओफिसर ट्रेनिंग कैप में शामिल होंगे और वहाँ पर संबोधित भी करेंगे खास पैनल के साथ विजेपी से प्रवक्ता विरेंदी सिंग चोहान साथ हैं बहुत स्वागत है आपका कॉंग्रेस से प्रवक्ता तरुन घंडार जी हमारे साथ है आपका भी बहुत स्वागत है इन्यलू प्रवक्ता अश्योग शेरवाल जी हमारे साथ है साथी विश्व हिंदू परिशत से विजे भार्दवा जी हमारे साथ है आप दोनों का बहुत शागत है चोहन साब क्या मान कर चला जाए कि आरेसिस की स्विकारिता बढ़ी है जस तरह से आमंत्रिक किया गया प्रणव मुखर जी को वो जाएंगे संभोधित करेंगे कॉंग्रेस के कई नेता स्विकारिता बढ़ने के पैमाने के तोर पर अगर कोई देख रहा है तो मैं यह समझता हूं न वो संग को जानता है न संग के विचार की व्यापक्ता को जानता है रास्ट्रिय स्विमसेवक्संग संसार का सबसे बड़ा गैर सरकारी संगठन है रास्ट्रिय स्विमसेवक्संग केवल भारत में नहीं विश्व के सैकडों देशों में कारी करता है भारती मूल के जो लोग जहां कहीं भी रहते हैं वहां रास्ट्रिय स्विमसेवक्संग र कि स्विकार्यता या राश्टिय स्वेंसिवक संग का विस्तार वो आधरिनिये प्रणम मुखर जी के वहाँ आने से उसको जोड़ कर देखना ये मैं समझता हूं कि ये बहुत तात्कालिक सा विशलेशन है हां ये बात जरूर है के राश्टिया स्वेंसिवक संग के कारिक्रम में डॉक्टर मुखर जी समेट देश के बड़े बड़े नेता देश के बड़े बड़े महानुभाव सेना के अधिकारी न्याया अधिश विभिन समाज जीवन के क्षेत्रों के लोग अलग अलग विचारधाराओं के भी जो सीधे तोर पर संग की विचारधारा को पहले स्विकार नहीं करते हैं उनको भी रास्ट्रिय स्विमसिवक संग बुलाता रहा है पहले भी उनका सागत करता है अपनी बात कहता है अपने विचार को उनके सामने जोड़ कर नहीं होनी चाहिए हाँ राष्ट्रिय स्विमसेवक संग का विस्तार कितना हो रहे इसकी कलपना आप इस बात से कर दो मैं एक टिपणी कर दू स्विकारिता की जहां तक बात है साहब यह संयोग की बात है कि आज और यह सुखद बात है कि राष्ट्रिय स्विमसेवक संग के स्विमसेवक समाज जीवन के हरक्षेत्र में काम कर रहे है और इतना उसका विस्तार है इतना उसकी स्विकारिता है कि राष्ट्रपती भवन में जो राष्ट्रपती के रूप में है वो भी संग के स्विमसेवक है और देश के उपर अस्ट पति हैं, वेवी संगत के सब्सेंद नहीं कहा गया, तो कॉंग्रेस के बढ़े चेहरे के तौर पर प्रड़मोखर जी रखे, अब वो जाएंगे, क्या कॉंग्रेस के लिए भी स्विकारता बढ़ने की बात है, क्या कॉंग्रेस की कहानी के लिए नय नेता चोटा या बड़ा संग को देश्टरोई संगटन कहता है तो अपना मखोल उड़वाता है अपनी नासमझी अपनी समझ की कमी का प्रमान देता है देश में अगर सरवाधिक राष्ट प्रेमी लोगों का कोई संगटन है तो राष्ट्रिय स्विंसेवक संग है एक दारन सम्हालने में और अन्य-अन्य स्खानों पर सेना की मतद़ जैसे की एक चट एक चट एक चट एक चट ये बात कहने दीजे बड़ी मात पून बात है तो पंडित नहरू पंडित नहरू ने स्वयम आगे बढ़कर राश्ट्रिय स्वयमसेवक संगित के स्वयमसेवकों को संबंजित इंद्रेश कुमार की हम कुछ बाते कुछ बयान सुनाते हैं उसके बाद चर्चा पर से लूटेंगे और एक जंडा और एक नागरिकता रहनी चाहिए इसका भी कहीं ना कहीं एक तरफ उनकी जिंदगे में दिखती थी उनका जाना राजनितिक नजरिये से नहीं देखा जाना चाहिए अब वो किसी एक राजनितिक दल के सदस्य भी नहीं रहे है और आगे की पूरी जीवन के अंदर वो किसी एक राजनितिक दल के सदस्य बनकर रहने वाले भी नहीं है राश्ट्री है स्वयम सेवक संग, गैर राजनितिक है, सांस्कृतिक, सामाजिक, मानवी है, समाज से भी और राश्ट्र के उत्थान संदीब दिक्षित ये कहते हैं कि अब कैसे प्रेम जा गया है, वो कड़ी आलोचना करते रखे, प्रणमोखर जी की और से कड़ी आलोचना की गई, देश से बाहर निकाल दिया जाया, रसे इसको ये भी कहा गया अब वो आमंत्रण पर जा रखे है, इसको कैसे समझा जाएं, ऐसा है जोती जी से पहले भी, जब वो रास्ट्रोपती थे तो ये कई बार इनकी मुलाकाते हो चुकी है, रास्ट्रोपती भवन में भी ये जाकी मिल चुकी है, जहां तक संदीब दिक्षित जी की बात है, उ जो हजार दस में जब बुराडी में हमारा कॉंग्रस का दिवेशन था, तब हमारे मानिया प्रनमुखर जी ने ये कहा था कि संग के बैन लगना चाहिए, और भी कई बाते गए तो ये में ये भी बताना चाहता हूं कि जो संग का ये कारेकरम होता है, इसमें वेपरीत अगर संग के प्रमुख रास्ट्रपती जी को पांच बार मिलने वहां जाते है तो इसका ये मतलब नी था कि संग की तरफ चला गया तो ये भी उसका, ये भी उसका, ये भी उसका, अपनी पर्सनल रिलेशन अच्छे हो, राजनीती के इलावा भी कई लोगों के पर्सनल र रद होगी प्रंदू इनकी रद नी हो पाई, इनकी मुलाकात अच्छे टंग से हुई, क्या इनके आपस में पर्सनल रिलेशन भी हो सकते हैं, जिनके कारण वो जा रहे हैं, जहां तक बात है कि संग के खिलाफ उनकी बात करने की ये प्रनमुखर जी ने कई बार, कई मंच से बोला, जिसमें 210 का जो पुराड़ी दिवेशन था, उसमें तो उन्होंने क्लियर बोला. मांसिक्ता वाली बात है, अंग्रेज आरेसे से डरते थे, अजादी से पहले, अंग्रेज आरेसे से डरते थे, और इनको देश द्रोही, समाज द्रोही, राष्ट द्रोही, सत्रा की इनके उपर बात करते थे, और इनको संगठी दिन होना देना चाते थे, ये जो अंग्रे अजया जाकरी मैंने दीन नहीं है कि पाथ साहब नहीं हो पाया कि तरुप मंधारी साहब नहीं क्या है है अब कर घर चे प provides export कि अंग्रेज शुआ वMax Bernadji अच्शार क्यों अबको आपको आपदि क्या थी इस बात से कि अंग्रेज अंग्रेज दुष्मन मांते थे आप अभी अभी रूकिये सरह ब को दृतें विका दरते भी थे यह जाट जिन लोगों ने दी महात्मा गांधी के बारे इनके आज जिनको यह क्या रहे है महात्वाथ महात्वा जी की शाकारmiyorum महात्मा जी की शाका साहदत मत भी तबो मुद्यूंगा जबो। आप कॉंग्रेस ये कःगी है तौन चौन साब आएंगे जिगनेश विगारी कुछ आप गई है देश में सम्वीधान को खतम करके मनुस्मृति को लागू करना चाहता है और 1925 से एक फासिवादी ताकत के रूप में वह हमारे देश में पनपा है मैं व्यक्तिगत रूप से इसा मानता हूं कि किसको कहा जाना वो उसकी पसंद्धी का विशह है लेकिन जो रास्टपती रहे चुके ऐसे व्यक्ति प्रणौ मुखर जी का RSS के केम्प में जाना वो उचीत बात मुझे नहीं लग रही है लेकिन जब आही रहे तो मैंने उनसे इतना सजेशन है कि RSS की दुकान को ताला लगा कर वापस से लगाने की कॉंग्रेस ने जिनके की पिट्थू मेवानी भी खुद है तीन बार कोशिश की तीन बार रास्टिय स्विमसेवक संग पर जूठे आधारों पर कॉंग्रेस की अलग-अलग सरकारों ने प्रतिबंद लगाया तीनों बार कानून का दुरूपयों करके प्रतिबंद लगाया और उसी कानून के तहट वो प्रतिबंद इनको वापस लेना पड़ा रती भर ये कुछ प्रमानित नहीं कर पाए चाहे 48 में महात्मा गांधी की हत्या के बार जूठा रोप लगा के प्रतिबंद लगाया हो और चाहे तीसरी बार जब अयोध्या में वो बावरी धाचा गिराया गया तब संग पर प्रतिबंद लगाया हो राष्ट्रिय स्वयम सिवक संग कोई स्वार्थ की राजनीती का संस्थान नहीं है वो राष्ट्रवादियों का ठिकाना है राष्ट्रवादियों के ठिकाने पर किसी मेवानी से या उसके कहे से कहीं ताला लग नहीं सकता किसी के हिम्मत नहीं है एक च्छोटी से टिपणी और मैं बता है, एक एक बात यह कहना चाहता हूं, हमारे बंडरी गड़े आक्रोश में कहे रहे थे संग अंग्रेजों का पिट्थू, हुग व्वावावव थे pomimut अंग्रेजों के पिठ्थू, पंडित मेरू इसलिए कहला सकते हैं क्यूंकि उनकी मित्रता, लाड माूंट बेटन से बहुत गरी करें अंग्रेजों के पिठु पंडित मेरू या उनकी मित्र मैंडली हो सकती है जिनकी मित्रताँ मैंडुण से चलिए, इस पुरिणाठी आपने देश के पहले प्याम अंग्रेजों के पिठु हो सकती है कि अब देश के पेले पीज़ों के बिल्टू हो सकते हैं अब धर करके बोले लिए अपने आपने पैनल पर यह कहा जाना कि इसके पने प्धीज मुखते अब संग के संस्थापक डॉक्टर केशाव राव बली राम हिटगेवार जिन्होंने 1925 में विजय दश्मी के दिन संगी किस आपना की डॉक्टर हिटगेवार स्वयं कॉंग्रेसी थे बंडारी जी और वो जिस कॉंग्रेस के सदफ से रहे संग शुरू करने से पहले वो कॉंग्रेस इंदिरा कॉंग्रेस नहीं थी वो बंडारी जी की कॉंग्रेस नहीं थी सोनिय गांधी और राहूल गांधी की कॉंग्रेस नहीं थी वो वो कॉंग्रेस थी जो स्वाधींता संग्राम की लड़ाई कहीं कहीं लड़ती दिखा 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 दि सब्सक्राइब करिंद के रिए थिकर कर सादी रचेलगे पर गाल टाम कर नहीं लों अतर नहीं पर लुके पर प्रुटा खीर चाल पर एक टमान शेट से की NIH गहां लुग हमें आंषुट जोटी जी जहां तक आज डाप्टर पढ़नम करजी की आरस साखा में जाना की बात हुई है कौन किसको बलाता है कौन कहां पर जाता ये उसके पर डिवेक में डिपेंड करता है तो ये कोई मुझ्दा नहीं है हर कोई जाने में कोई जयानिके उसकी सब्तंतरता है जाए अरपने विचार रखकर क्या है वो सकता है उसके विप्रित वह विचार रखकर क्या है विचार सविधान से चलता है यह से बात नंबर दूसरी बात क्योंकि RSS खुद यह बोलता है कि हम सविधान को बदलेंगे छिस पे मुझे बहुत बड़ा अफ्सोस है ने अच्छ इसलिए ने बड़े नेताओं के ब्यान सुनते हैं लेवन अन्हें महाण भागवत जी का भी ब्यान हमने सुना है उन्होंने भी कितनी बार बोला है कि सविधान बदलने की जूरत है तो आज सविधान बदलने की जूर तुनियाद सवीधान बचाने की जूटा है किया मोहन भागोटी ने सीधे तोर पर बोले अश्वधी एक ज़्क प्रशान रहा है। कि आपने कहां सुना मौन बादों कि इस पर बदा देंगे किस पी सुनिये कितरी आपके मंतरी बोलते हैं प्रेशन का उपतर देता है सब्सक्राइब करें लेकिन भाजपा उसको कितने तज्यव देती है आज मेरा मानना है कि हर्याणा प्रदेश के अंदर क्या पूरे देश के अंदर आज भाजपा की सरकार जो चल रही है वो बिल्कुल आरसस के मताबिक ही सारा आरसस के मताबिक ही जिस पर कार से डानो क्रेशी के मादब से सरकार उसके मादब से चाहिए विपक शारूप लगाता है कि हिंदोत्यू का एजेंडा आप लोग लेकर चल रखेंगें विचारधारा जो है आपकी मिलती है आरसस के साथ अभी अश्योग शेरवाल जी ने कहा कि सरकार कौन चलाता है और सरकार किस हिसाब से चलती है समविधान के हिसाब सो या फिर आरस जो चाहिए राष्ट्य स्वयमसेवक संघ भारत के समविधान में पूरी आस्था रखता है राष्ट्य स्वयमसेवक संघ समविधान को बदलने के लिए काम कर रहा है ऐसा कभी कहा नहीं गया लेकिन ये बात भी समझनी चाहिए अशोक शेरवाल जी को और लोगों को अशोधन कोई अनहोनी नहीं है कोई ऐसी बात नहीं है जिससे अशोक शेरवाल जी को पसी में आने चाहिए दूसरी बात एक मिनिट अशोग जी प्लीज आप एक बात सुनिए दूसरी बात ये कहते हैं कि देश को आरेस चलाए कि भारतिया जनता पार्टी चलाए कि जहां के तहट निर्वाचित सबसे बड़ा राजनितिक दल है जनमत उसको मिला है तो सरकार चला रहा है रही बात संग की संग एक सामाजिक संगटन है संग में शेरवाजी भी चले जाए और भारत माता की जैका जारा लगाए हमको अपति नहीं है जाहुल गांदी भी आ ज उतर देता हूं उसकारी राष्ट्रिय स्वयमसेवक संग मैंने कहा कि वो सामाजिक सांस्कृतिक संगटन है उसके स्वयमसेवकों पर राजनीती में जाकर देश भक्ति के राष्ट्रवाद के एजेंडे को आगे बढ़ाने पर कोई कानूनी रोक है क्या राष्ट्रिय स्व दूसरी बाद विचार दहरा का सवा एंटी कॉंग्रेस बहुत बार कॉंग्रेस से खिलाफ हैं संग यह कहता है कि संग तो समाज का ही एक स्वरूप है कॉंग्रेस में जब पंडित महरू राष्ट्रिय स्वयमसेवक संग के कारियों से प्रभावित हो कर रिपब्लिक डे की गंतंत्र दिवस की परेड में राष्ट्रिय समसेवक संग को बुला सकते हैं तो इस तरह की बाते करने वाले वो लोग हैं जिनको संग की समझ नहीं है संग को जानते नहीं पब्लिक ये जानना और समझना चाहती है कि एक बार तो ये कह दिया जाए कि आरेसेश के लिंक आतंक से जुड़े एक है जूटा प्रमानित नहीं कर वाई प्रमानित नहीं पर जाए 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 फिर इसको कहते सम्धा जाए एक सवाल यह भी है बंडारी साब के आपत्ति क्यों है अगर जाते भी है पड़ा उखर जिवा यह बताना चाहता हूं चुहान साब अभी बड़े बड़े लंबे शब्दों में बता रहे थे सविधान जन्मत यह वर्ड इनके मूं से चोबानी देते हैं सविधान सविधान की इन्होंने दजियां भी पिछले करनाटक चुनाम में बूडाई हैं उत्राखंड की बनी बनाई सरकार इन्होंने घेरने का गिराने का काम किया जो मानिये सुप्रीम कोट ने दोबारा उस पे सिक्किम आप देखें गोवा में गोवा में जहां हमारे 19 सविधान की दर्जिया उडारे हैं आज मैं शेरवाल जी से बिलकुल एगरी करता हूं जो आज सविधान को इतने एक्षे रूप से बनाया आज देश को जुरूरत है अब बताना चाहूंगा यूपी के चुनाफ से पहले आपके राष्ट्रेस सविधान को चेंज करने के जुरूरत है यह बिलकुल ऑन रिकॉर्ड है मैं बता रहूं कि शेरवाल जी नहीं बता पाई यूपी के चुनाफ से पहले की बाता है प्लैंटर आफमेंड में डर चीज है अफो गुमाइए नहीं घुमाइए Season Và Dogada पी नहीं बाता है आज इनकी सरकार रहा है राज इनकी सीर पे चरगें लोगों की बात मीं सुनरा हिए से अब आट हो जंता इनको इतिहास मुनादेगे इतिहास यह बतारो यह सुनने का सभी है और जनमत की बाद करें वो भी जनमत था उत्राखन में भी जनमत था वहां में भी जनमत था आप पर चल्या भी की गई भंडारी साथ वह पारिशिसका लिंग के साथ है प्रण मुखर जी जो है तक देश को अन्ग से लिंग है और संग का एजनडा हमेशा राज करने का इस जंग से रागी देश को बांटो फिर राज करो इसके रहाए परमान दूगा अगर आज पस्चिम मंगाल में एक साल पहले हमें इनके हमें शाजी जाते हैं और उसके बाद वहां दंगे होते हरियाना में भाईचारा हमेशा का इम्रा आज तक जब से हरियाना पड़ा यहां मुस्मिव और हिंदु को नीपाट पाए यहां भाईचारे को खदम इनों न जवाब पर नहीं आएंगे आप आतंक से लिंक है आरेसे का ये बात कही गई संदीब दिख्षिक खुद बोलते हैं कि अरेसे का इसे लिंक है अब उभी के कारिक्राइब आगे है तो जलता कैसे समझे ये विरोधावास नेगी अपने आप मेरी पास जोब लेंगे लेंगे पिलिन छोटा सा ब्रेक्षां साथ कारिकरता होंगे और इसी पर जो राजनीतिक गलियारों में चर्चा है जो बयान बाजी है उसका दोर जारी हो चुका है आपके बास आना चाहिंगे टरुन ब्हंडरी साब एक जवाब तो पहले ही आपसे लेना लेकिन एक सवाल ये भी ह राजनितिक लियास से कॉंग्रेस को आने वाले 2019 चुनाव में क्या नुक्सान जेल ना पड़ सकता है यह इसको राजनितिक रूप से देखना यह गलत है मैं पहले भी बता चुका हूं हो सकता है कि उनके आपस में पर्सनल रिलेशन और इससे पहले तो उनके घर पी जा सकते ह है और ना वो अगी आगे कभी चुनाव में कमी पाटिस्पेट करेंगे तो इस बात के लिए अगर किसी किसी ने उनको इन्वाइट किया है और इसके उपर बिलकुल बैन लग जाना चाहिए बुराडी में 2010 में उन्होंने खुद आप दीख लिजी उनके रिकॉर्डिंग उन्होंने खुद कहा था कि संग, संग देश विरोधी है और इसके उपर बिलकुल बैन लग जाना चाहिए बुराडी के दूरेशन में हमने सुना है और आरसेस को लेकर सारजिनिक मन्च से कुछ कहा जाए उसके बाद दिया जाए कि उनके वेक्सिकेत रिष्टे जी को में क्या पता हो जाके संग को समझाने का काम करें कि आप बांटना बंद कीजे धरम के अधार पर उनका क्या मैसिज आता है उसको ने कीजिए बाकी संगियों से तो नहीं है किस पर हमें को या पतीनी कहीं भी प्रणा मुखर जी जाए लेकिन को वे उनका पर ना वो आज हमारे संगठन में हैं जब वो हमारे संगठन में थे जब उन्होंने काम किया तब उनके विचारों की बात में आपको पता रहा हूं मैं किवल ये बात कहना चाहता हूं कि भंडारी साहब बार पूछे जाने पर बी ये बताने की स्टिती में नहीं है कि संग से इनको परेशानी क्या है असली बात यह है कि कॉंग्रेस के बड़े बड़े जो नेता हैं और देश के और सभी वर्गों के जो बड़े बुद्धी जीवी और या नेत्रत्रत्र के शिकर पर पहुंचे लोग हैं, उन्होंने संग के करीब आकर जब संग को देखा, तो संग को रास्ट्रवाद से भरपूर, सराबोर पाया, महत्मा गांधी, महत्मा गांधी संग के एक अनुसूचित जाती के जो स्विमसेवक भी होते हैं क्या, अगर होते हैं तो वो कहां खाना खाते हैं, तो संग प्रमुक ने और वहां जो अधिकारी हमारे थे, उन्होंने कहा कि सहाब हमारे यहां कौन अनुसूचित जाती है, कौन कौन सी जाती है, यह तो पूछते ही नह तो संग की इस बात को व्यवहारिक रूप से जातिवाद को समाप्त करना इस प्रभावी कारे को देखकर महात्मा गांदी प्रसंद नहोते हैं डॉक्तर अमबेड कर संग के नजदीक आये संग को समझा और संग की तारीव की सेना के अनेक बड़े अधिकारी सेना पती न्यायधीश उन सबने संग के काम को सराहा स्वाधिनता से पहले स्वाधिनता के बाद दूसरी बात एक बार-बार हिंदुत्यू की बात की जाती है औ क्वाधिना प्रताब देश के सर्वुच्ट नियायलेन सुप्रीम कोट अव इस गन्ठी उसने कहा के हिंदुत्व किसी पंथ संप्रदाय धर्म का नाम नहीं है हिंदुत्म भारत की अंडिया की जीवन शैली है उसका नाम है यह सुप्रीम कोट ने का मैंने निका संग भी हिंदुत को भारतियता के समतुल्य पर्याइवाची के रूप में मानता है इसलिए संग कहता है कि भारत में जन्मा प्रत्येक नागरिक चाहे वो किसी भी मंदिर मट मजचित कहीं भी जाता हो वो हिंदू है, वो हिंदुस्थानी है, वो भारतिय है इसलिए संग बाठता नहीं साब संग जोड़ता है बंडारी जी को सब्सक्राइब कर जी का भी नाम आया देखिए बावा साब भी मेंडिकर जी ने कभी भी हिंदुतव को सविकार ने किया पहली बात नकारा कभी नहीं एक बहुत धर्म ना अपनाते धिटियों को देखते हूए जातपात के दन्स को देखते हुए उन्होंने बहुत धर्म को अपनाया था तो बहरत के जीवन शैली का नाम है तो गलत मत कहीं ना आप गलत प्रिफाइंगे क्या जात पाफ नहीं है जात पाफ का जहर नहीं है का इसके अंदर मैं ये कहता हूं सुनिया आज सुप्रीम कोट ने कहा के हिंदुत्व वो किसी पंथ संपरदाय का नाम नहीं है शेरवाल जी सिंपल से इसको तसमझ भी जे और समाज में कोई बुराई है तो उसके कि आप संग अस्प्राइब आप शूत करें आप शूत करें आप शूत करें अशोग जी आप से जाना चाहेंगे क्या ये संको अंदेशा नहीं था कि कॉंग्रेस के भार या भीतर इस तरह का अगर होता है इसके खिलाफ के क्यूं जाना चारें दबाव बनाया जा सकता है क्या अंदेशा नहीं था प्रणभर जी वहां ना जाए नहीं देखिए छोड़ी जी न पहले आपको बात समयनी पड़ेगी एक दम बंडारी जी बढ़क जाते हैं ये जो संक के खलाफ हैं संक के खलाफ तीन विचारधारा हैं पहली तो जो अंगरेजों ने छोड़ी थी भी संक से नफरत करते थे दूसरी कांग्रेस ने अपना वाली जो एकसम इजम ही है गांदी इजम वाली जो विचारधार है वो संक के साथ इनका इट कुत्ते का वहर है बिलकुल ही और तीसरी विचारधारा जो यहां पे जो इन्हों नहीं इनकी और अंग्रेज्जों की मिली वी विचारधारा बामपंथी विचारधारा जिसने स प्रजुट से बतनाम सम्ग को किस से कैसे बतनाम करना है और कैसे लिटरेचर के हिसाब से इसको बतनाम करना है और यह सारी विचारधारा जो है इनको थ्रू अपना क demographics के हिसाफ से और भी Intellection युद्ने उटने खडे किया ये बड़ी गंदी विचाधारा के लोग है जो अंग्रेजों ने ही पूदिगी है। अब आप जो ने जोटी जी आप इन्होंने बड़े कोश्चन की हैं उसकी मैंने जवाब देने एक बार आप जवाब दीजेगा आप इस वात का भी जवाब दीजी कि किंद्रियों नितिन गर कर पाकिस्तानी संगठन नहीं है आरे से तो कई वड़े निता इस तो पर आप इसे प्रणव अच्छा लगता है। पर आप देगे पर आप में जवाब दीजेगा पराकिस्तानी संग्ड़ी है। आप लोग भी रांस दर मानने वाले हैं जो भी आपको लगता है सुनिये सुनिये सवाल नहीं सुनिये कि जबाप लिया आगा सुनिये आप लेकि आप लेकि आप लेकि डापकर क्या अंस दर में जो दान पर दान मैं पार का तरु है कि तॉपगो लेकि सवाल ये हैं तुरुपा कीजे कहने से खुष्षाप की कापकियाती पर दोने सुनिये कि आपने वाले हैं हम लोग तो आरे से भी राम को मानने वाले खुद को बनाती है तो कंग्रेस को परिशानी क्यों बहुत चोटा साथ कंग्रेस को परिशानी क्यों है अजय को दो बदारी आप नहीं कि आप गाल कि अलगे नहीं हरा ना है तो प्रके बूलेंगे वागिक रवाद ही पूर जग है किसी के क्या विचारा हम तो आज बता रहे हैं जहां पे भी संग गया है वांगरम के नाम पे पाटा है अगर यूपी में चुनावेते हैं वहां मुझा फर नगर दंगे होते हैं अगर गुजराज़ा चुनावेते हैं यह तो दंगे दिनाने वाली पार्टी है जाहां तक हिंदुतम की बात हो रही है यह देश धर्म रिपेक्स कंट्री है सर्फी बात होनी चाहिए जाहां था रहां तो दोत्या है यह दोत्या कंट्री दान रिपेस कंट्री के लोग रहते हैं अगर धर्म की बात ओनी चाहिए ना की हिंदुतम की बात ओने चाहिए इस वाल हो हुए है कि अप समय का मैं मुखने केमा मुदी तक है अप चाहिए प्राइब करें compravaard आपको बता दूं अब हो सबी भारतिये सर नवी भारतिये हैं सभी भाषिगा बात कहता है आप पोल यह चौहांसा मैं विनमरता से एक बात कहता हूँ, अशोग जी और भंडारी जी कभी-कभी confused होते हैं और certificate certificate कौन देगा कौन नी देगा इस पर ले जाते हैं, मैंने बहुत विनमरता के साथ कहा कि भारत के सरवच नियायले ने कहा कि हिंदुत्व कोई मंदिर जाने का नाम नहीं है, हिंदु एक चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो किसी भी पूजा पददी को मानता है, और भारत को अपनी मात्री भूमी मानता है, वो हिंदु है, जैसे फ्रांस में रहने वाला फ्रांसेजी, ब्रिटेन में रहने वाला ब्रिटेश, हमारे लिए हिंदुस्तान में भारत में रहने वा चाहिए एक और महत्पुन बात कहना चाहता हूँ यह मैं भी भी कह रहा कि वह सुप्रीम कोट कह चुका एक इन्हों ने कहा कि रामका मंदिर कर ला May पूर्य क्या किया है। सब्सक्राइब कर देखिए समझ लीजिए पढ़ लीजिए पढ़ लें जस्टिस कुलदीप सिंग के सामने प्रशन आया था कि हिंदुत्व क्या है तो जस्टिस कुलदीप सिंग ने सुप्रीम कोट के नियाधिश एक फैसले में उन्होंने कहा हिंदुत्व दसनाट मीन अनी रिलिजिए एक किसी पंथ या संपरदाय का नाम नहीं है वो भारत की जीवन पंदती है यही संग कहता है एक चोटी सी बात और कह दूँ एक में रह सायरे नामंदल कर बनाओंगें साहब हम पक्के तोर पर बनाएंगे लेकिन एक नियुक्ष एक बंड़की उन्हों से नो मनें लिए एक बंड़क आप जूस के बंड़की सुने नहीं के पर इस प्युद्णी को पेया औरक जोबतूद्ट के लिए औरक आप बंड़की का न सद्धिक साथ कि बेटी रहो व्याजी के रुजायों तो आमने घिर के पक्ष में हो तो आप जिन आंप जी कुप जी पुखा रही हैं आप जी पवा रही आप कि इस पर दो है है तो आप कि आदेशों की बाइदा रहे हैं जाने के वाईने के लिचा रूंक्य होते हैं, और क्या कुछ बदला उसके बाद RSS में आता है फिलाल इतना ही नमस्कार